तत्वार्थ रामायण में-सूर्य वंश। परमात्मा श्री राम का प्राकट्य सूर्यवंश में हुआ है। प्रतापी सूर्यवंश के आदि प्रवर्तक वैवस्वत मनु हैं। आदि नारायण परमात्मा की नाभि से कमल की उत्पत्ति हुई। कमल से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति हुई। ब्रह्मा जी के पुत्र हुए मरीचि, मरीचि के कश्यप, कश्यप के सूर्य और सूर्य के श्राद्ध देव नाम के पुत्र हुए। ये श्राद्ध देव ही वैवस्वत मनु है। सूर्यवंश उनमें से ही प्रारंभ हुआ। मनु के ज्येष्ठ पुत्र इक्ष्वाकु ने सरयू जी के किनारे अयोध्या नगरी बसाई। तब से इक्ष्वाकु वंश के राजाओं की राजगद्दी अयोध्या में ही स्थित रही। इक्ष्वाकु के पुत्र ककुत्स्थ भी महापराक्रमी राजा थे। एक समय देवता और दैत्यों के बीच युद्ध हुआ। देवता हार गए। उन्हें ककुत्स्थ से सहायता मांगी। ककुत्स्थ ने कहा, इंद्र मेरा वाहन बने तो मैं दैत्यों के साथ युद्ध करने जाऊँ। गरज सामने आ गई, इसलिए इंद्र को सहमति देनी पड़ी। इंद्र ने बैल का रूप धारण करके राजा को अपने कंधे पर बिठाया। बैल के कंधे को संस्कृत में कुकद कहते हैं। कुकुद के ऊपर बैठे, इससे इनका नाम पड़ा ककुत्स्थ। कुकुदी तिष्ठतीति ककुत्स्थ। ककुत्स्थ ने दैत्यों को हराया। ककुत्स्थ के वंशज काकुत्स्थ कहलाए। ककुत्स्थ से इंद्रवा, इंद्रवा से अनीना, अनीना से विश्वरंधी, विश्वरंधी से चंद्र और चंद्र से युवनाश्व नाम के प्रतापी पुत्र हुए। युवनाश्व के शावसी, शावसी के बृहदश्व, बृहदश्व के कुवल्याक्ष, कुवल्याश्व के दृढ़ाश्व, दृढ़ाश्व के हर्यश्व, हर्यश्व के निकुंभ, निकुंभ के बहिनाश्व, बहिनाश्व के कृताश्व, कृताश्व के सैनजीत, सैनजीत के युवनाश्व और युवनाश्व के मंधाता नाम के महापराक्रमी पुत्र हुए। मंधाता त्रसदस्यु नाम से भी विख्यात हुए। मंधाता ने सागरों सहित सात द्वीपों को जीता था और पृथ्वी पर एक चक्र राज्य किया था। मंधाता की सप्तम पीढ़ी में सत्यव्रत हुए। ये सत्यव्रत त्रिशंकु नाम से प्रसिद्ध है।
वे सत्यवादी, उदार, धर्मनिष्ठ और जितेंद्रिय थे। इन्होंने अनेक प्रकार के यज्ञ किए और प्रजा का धर्म से पालन किया। उनकी एक उत्तम यज्ञ करने की इच्छा हुई, जिससे महायज्ञ का पुण्य बढ़ने से मनुष्य सदैव स्वर्ग में जा सके। उनने कुलगुरु वशिष्ठ जी से ये महायज्ञ कराने की विनती की, परंतु वशिष्ठ जी ने मना कर दिया। तब राजा वशिष्ठ जी के सौ पुत्रों के पास गए और उनसे यज्ञ करवाने को कहा। अपने पिता के वचनों का राजा द्वारा उल्लंघन किया जान करके और जिस यज्ञ को कराने का वशिष्ठ जी ने निषेध कर दिया था, उसी यज्ञ को उनके पुत्रों से करवाने की दुर्बुद्धि राजा को प्राप्त हुई देख करके वशिष्ठ जी के पुत्रों ने क्रोधित होकर के राजा को चंडाल स्वरूप की प्राप्ति का शाप दे दिया। राजा का स्वरूप चंडाल का सा हो गया। राजा अतिशय दुखी हुआ। अंत में विश्वामित्र ऋषि के पास गया और उनसे कहा, हे महात्मन, मेरा समस्त पुरुषार्थ भाग्य से समाप्त हो गया है और मैं अत्यंत पीड़ित हो गया हूँ। इससे मुझे ऐसा निश्चय होता है कि देव ही श्रेष्ठ है और पुरुषार्थ तो निष्फल है। देव में परम मन्ये पुरुषम तो निरर्थकम, देव न कृम्यते सर्वम देवम ही परमागति। देव प्राणी मात्र का प्राभव करता है। देव ही अति बलवान है। देव के आगे पुरुषार्थ के भी चलती नहीं, इसलिए मैं आपकी शरण आया हूँ। विश्वामित्र जी तो बड़े पुरुषार्थी थे। पुरुषार्थ से सब कुछ हो जाता है, ऐसा मानते थे। जन्म से क्षत्रिय होने पर भी अपने पुरुषार्थ से ही उन्होंने ब्रह्म ऋषि का पद प्राप्त किया था। विश्वामित्र जी ने राजा को सदैव स्वर्ग भेज देने का आश्वासन दिया। उन्होंने उसके लिए यज्ञ की तैयारी प्रारंभ की। समस्त ऋषियों को यज्ञ का निमंत्रण भेजा। सब आमंत्रण स्वीकार करके पधारे, परंतु वशिष्ठ जी के पुत्रों ने निमंत्रण स्वीकार नहीं किया और विश्वामित्र जी की निंदा की। इससे क्रोधित होकर के विश्वामित्र जी ने वशिष्ठ जी के सौ पुत्रों को जला करके भस्म कर दिया। विश्वामित्र ने त्रिशंकु से यज्ञ आरंभ करवाया।
स्वयं याजक पद स्वीकार किया। मंत्र शास्त्र में कुशल अन्य ऋषियों ने ऋत्विक पद अंगीकार किया। महातपस्वी विश्वामित्र ने हविर्भाव लेने के लिए देवताओं का आवाहन किया, परंतु जब देवता भाग लेने नहीं आए तो विश्वामित्र जी अत्यंत क्रोधित हुए। उन्होंने अपने तपोबल से त्रिशंकु को आकाश गति प्राप्त करा करके उसे सदैव स्वर्ग में भेजा, परंतु इंद्र ने नाराज़ होकर के उसे औंधे मुँह पृथ्वी के ऊपर वापस भेजने को स्वर्ग से धकेल दिया। तब तो विश्वामित्र जी को अत्यंत क्रोध आया। उन्होंने अपने तपोबल के प्रभाव से एक नवीन स्वर्ग की रचना की और त्रिशंकु को वहाँ स्थापित किया। अंत में सब देवताओं ने उसमें सहमति दी। तप बल रची प्रपंचु विधाता, तप बल विष्णु सकल जगत राता, तप बल शंभु करी संहारा, तप बल सेसु तरी मही भारा, तप आधार सब सृष्टि भवानी, करी जाई तपु अस जिए जानी। सूर्यवंश में उसके बाद त्रिशंकु के अति प्रतापवान पुत्र राजा हरिश्चंद्र हुए। हरिश्चंद्र तथा उसकी पत्नी तारामती का चरित्र अति प्रसिद्ध है। हरिश्चंद्र राजा के ने सत्य पालन के लिए सर्वस्व का बलिदान कर दिया था। हरिश्चंद्र के पुत्र रोहित और रोहित की आठवीं पीढ़ी में सगर हुए। सगर महान चक्रवर्ती सम्राट थे। उनके दो रानियाँ थी। उनकी ज्येष्ठ रानी से असमंजस नाम के पुत्र हुए और कनिष्ठ रानी से साठ हज़ार पुत्र हुए। राजा सगर ने अश्वमेघ यज्ञ किया। यज्ञ का घोड़ा इंद्र चुरा ले गया। इंद्र घोड़े को पाताल में कपिल देव के आश्रम में छोड़ आया। सगर के पुत्र घोड़े को ढूँढने हुए कपिल देव के आश्रम में पहुँचे। कपिल देव ध्यान में बैठे थे। समीप ही घोड़ा था। इससे सगर पुत्रों ने कपिल देव ही चोर है ऐसा मान लिया और उनको मारने को तैयार हो गए। तब कपिल देव के आँख खोलते ही सब सगर पुत्र जल करके भस्म हो गए। बहुत अधिक समय बीतने पर भी सगर पुत्र वापस नहीं आई। तब सगर के पुत्र असमंजस के पुत्र अंशुमान अपने पूर्वजों की तथा यज्ञ के घोड़े की खोज में निकले। कपिल देव के आश्रम में उनको यज्ञ का घोड़ा तो मिल गया, परंतु अपने पूर्वजों को जलकर भस्म हुआ देख करके वे अत्यंत दुखी हुए। सगर के पुत्रों के उद्धार के लिए स्वर्ग में से गंगा जी को उतार कर लाने की उन्होंने सलाह मिली। गंगा जी पधारे तो ही सगर पुत्रों की मुक्ति मिल सकती थी।
प्राणियों में ज्ञान का प्रकाश करने की साधन रूपा उनकी पवित्र करने वाली गंगा जो स्वर्ग में बहती है, वे यदि यहाँ आकर के भस्म की ढेरी होकर कर पड़े हुए इन सगर पुत्रों को की भस्म को बहावे तो उनकी सदगति हो जाएगी। अंशुमान ने गंगा जी को स्वर्ग से उतार कर लाने के लिए उग्र तपस्या की, परंतु उनको गंगा जी का दर्शन नहीं हुआ। उनके मृत्यु के पश्चात उनके पुत्र दिलीप ने भी उसी कारण से तपस्या की, उनको भी गंगा जी का दर्शन नहीं हुआ। तीन पीढ़ी के तप से गंगा जी प्रकट हुई। गंगा जी ने भगीरथ से कहा, मेरा वेग पृथ्वी में सहन होगा नहीं, मुझे सहन कर सके ऐसा शक्तिशाली कोई आवे तो मैं नीचे उतरूं। भगीरथ ने तप आचरण करके शिव जी को प्रसन्न किया। शिव जी ने गंगा जी को जटाओं में धारण किया। या तस्मिन पतिता पुण्या पुण्य रुद्रस्य मूर्धानि। परंतु गंगा जी की जटाओं में से गंगा जी को बाहर आने के लिए रास्ता मिला नहीं। भगीरथ ने शिव जी से प्रार्थना की। शिव जी ने गंगा जी को बाहर निकालने को मार्ग दिया। गंगा जी प्रवाहित होती हुई पाताल में पहुँची। सगर पुत्रों की भस्म हुई ढेरी मोटी हो गई थी। गंगा जी का स्पर्श हुआ, वैसे ही मिट्टी से में से दिव्य पुरुष खड़े हो गए। राजा सगर के पुत्रों को सदगति प्राप्त हुई। मरने से पहले जो गंगा जी में स्नान करता है उसे सदगति मिलती है। स्नान सत्कर्म करने के लिए है। सत्कर्म बिना सदगति मिलती नहीं। शिव जी गंगा जी को मस्तक में धारण करते हैं, इससे उनका नाम पड़ा है गंगाधर। जो माथे पर ज्ञान गंगा रखता है वह जीव शिव स्वरूप होता है। शिव जी शमशान में विराजते हैं, शमशान में भूत प्रेत आते हैं, फिर भी शिव जी की शांति का भंग होता नहीं, वे आनंद स्वरूप हैं। सत्यम शिवम सुंदरम। ज्ञान गंगा को मस्तक में रखने वाले जीव आनंद स्वरूप बनते हैं। महाप्रक्रमी भगीरथ की चौदहवीं पीढ़ी में खटवांग हुए। इन खटवांग राजा ने एक ही मुहूर्त में स्वयं का कल्याण साध लिया। एक बार खटवांग राजा ने देवताओं की मदद की और दैत्य को हराया। इससे प्रसन्न होकर के देवताओं ने राजा से वरदान मांगने को कहा। राजा ने विचार की, जिन लोगों को मेरी सहायता की जरूरत पड़ी वे लोग मुझे क्या वरदान देंगे। इसलिए उन्होंने देवताओं से कहा, मुझे कोई वरदान चाहिए नहीं।
मुझे इतना बताओ कि मेरी आयुष्य कितनी बाकी है। तो देवताओं ने कहा कि तुम्हारे आयुष्य का एक पहर अभी बाकी है। एक प्रहर अर्थात 48 मिनट। ये सुन करके राजा खटवांग ने सर्वस्व का त्याग कर दिया, फिर चित्त को प्रभु में स्थिर कर दिया। परमात्मा का एक चित्त से ध्यान करते हुए उन्होंने शरीर का त्याग किया। उन्होंने इतने थोड़े समय में ही मुक्ति प्राप्त कर ली। राजा खटवांग ने एक पहर के अल्प समय में ही जीवन मरण दोनों को सुधार लिया। जो समय चला गया है, उसका स्मरण करना नहीं, भूतकाल का विचार करने से शोक होता है, भविष्य का विचार करने से भय होता है। भविष्य का विचार भी करना नहीं, वर्तमान का ही विचार करो, वर्तमान को सुधारो। जीवन का जो शेष समय बाकी है, उसमें नारायण का सतत स्मरण करो, जीवन सुधर जाएगा। खटवांग के पुत्र हुए दिलीप। दिलीप अति धर्मनिष्ठ राजा थे। उन्होंने सिंह के लिए अपने शेर का भक्षण देकर के गाय का रक्षण किया था। मूक प्राणी के लिए प्राणों का बलिदान करने वाले चक्रवर्ती महाराज दिलीप का चरित्र अति दिव्य है। दिलीप के पीछे उनके पुत्र रघु अयोध्या की गद्दी पर आए। रघु राजा महान चक्रवर्ती सम्राट बने। उन्होंने सर्व दक्षिण यज्ञ किया। सर्व दक्षिण यज्ञ में स्वयं के शीर पर पहने हुए कपड़ों के अलावा समस्त संपत्ति दान दक्षिणा में दे देनी होती है। राजा रघु ने अपने सर्वस्व का दान दे दिया। राजा रघु की कीर्ति बहुत फैली और सूर्यवंश रघुवंश के नाम से प्रसिद्ध हो गया। रघु के पुत्र अज हुए। राजा अज ने अति सौंदर्यवती इंदुमती के साथ विवाह किया। उनके पुत्र दशरथ हुए। सूर्यवंश में ऐसे अनेक महाप्रतापी चक्रवर्ती सम्राट हो गए हैं। उनमें से प्रत्येक ने अपने बाहुबल से, मनोबल से, बुद्धि बल से, तपोबल से, धर्म बल से, व्रत बल से, निष्ठा बल से अथवा दान शौर्य से अनेक प्रकार की सिद्धियाँ प्राप्त की। ऐसे पुण्यशाली गौरवशाली वंश में राजा दशरथ का जन्म हुआ। उनकी शौर्य संपत्ति अगाध थी, सेना विशाल थी और दूर दूर के प्रदेशों तक उनकी कीर्ति फैली हुई थी। राजा धर्म और न्यायपूर्वक राज्य करते थे। जय श्री राम जी।